नए व्लॉक का नया दिन तच्छी अगरतेत व्लॉक की शिवाद तो गाइज आज है सराद किया है हमने घर पे तो उसके लिए खाना मगार आद दे के आते हैं पंडित को तो हम दे आये हैं तो अब भी मैं भी खाना खा रहा हूं दे लो खाने की शिवाद होचके हैं ने बना वाइज अभी चलिए खाते हैं और देखते हैं आगे का व्लॉग आज क्या करते हैं चलिए बाबाइज मैंने आपको एक चीज़ नहीं बताई कि मैंने एक ट्राइपोड और और किया था व्लॉग के लिए तो अभी आज आ चुका है ये देखिए ये अभी मैं थोड़ी द दर का ज़िए गिरने दर एक अगरा नो का ज़िए भाते हैं तो छय रहा है बंडनी कई आसे प्रशाम का ज्तिको जुका जैरा आए ये है नमारा फासव जल इन गिना जन का तुंत मैं जान नहीं है आंनी एक को भानाय के टेव लए है या टेव नी तक नहीं आ थियॉ आ य केम दे एंकनी बड़े से में थीला में तून पुल रच दूकरों दूनों से खोल विग्षाँ, हम को सिखा रहे है है हाँH तुमको सिखा रहे है जैसे दुशेझने श्मरो आयन आपके, ये निकलिगा देखने है उप्हे दीखनो से,细 में दोरग धतने हम देखें कैसा है हमारा साइब और यह कुछ ऐसा है इसमें इंस्टुक्शन्स को दीनेगें कैसे इसे करने है कैसे फिर्ण मार्ण टंस्टुक्शन्स को अपर आपरेंस माई एका गया बंद कार आप नए कुछा दिकाईत इसेगा के भी नाफ नाप लगए काई कुछब टिक्या है आपी एपी चाए एपना का लिए एफ दी रहेंदा होना आप मू? आपी रहेंदा होना आप तो अदी रहेंदा होना आप मू? यह उतर आदे स्टैंट बने आए या जाए तेंपेल ना तो अब जो हमाना पाउसल था बहुत ही जाता कष्ट और मेहनत के बाद इसे हमने फिक्स कर लिया है और यह कुछ ऐसा लग जाए देगे तो यह एक स्टैंड भी है क्याइपोड तो मैं आपको इसे दिखाता हूँ तो गाइज इसके साथ मिला है इसके साथ मिला है हमी एक माइक जो की दिखने में कुछ ऐसा है विए बिखाता हूँ हूँ हम एक माइक को में आप डेंगे लिए ये में हम माइक होल्डे लिए मिला हमेक माइक होल्ड को यहां पर यहां पर जो पच्छा करें दिखता हूं जो एक चलिए इसे टेस्क करेंगे तो हेलो गाइज कैसे हो आप लोग तो आरही है मेरी आवाज क्लियर आरही है क्लियर थोड़ी राचा लगरा हूं अवास सभी है हैं एलो माइक चेक है गैलो गाईज सभी है अवाज मेरी आरही है यह सुन डूर पता नहीं चलिए कि इसका रिजल्ट की आया वीडियो में सभी माइक की तार की लें लेंट इतनी है कि मैं से ऐसे जादा दूर जा कि करेंगे भी क्या हम तो पास में रहेंगे जो लेकिन तार इसे बाहर नहीं रखते हैं जार को अंदर रहना बड़ेगा तो क्या कर सकते हैं तो अगर अंदर से निकाले तो इसकी लेंथ और कम हो जाएगी तो लो कोई नी देखते हैं धे धे अपग्रेड होंगे हम भी है ठीक है वाई चुट कर रहा हूं नए ट्राइपॉड नए माइक से देखते हैं से अब आसलियर आती है मैंने देखा भी टेस्ट किया वाई यह देखो ट्राइपॉड का हाथ में कैसा लग रहा है अब इससे मैं ब्लाग शूट करूंगा अपने और इसके साथ में मिला यह माइक जिसकी कॉलिटी बहुत अच्छी है मतलब मेरे हिसाब से तो सही है क्योंकि जो मैं आराम से भी अगर मैं आराम से भी बोलूं तो भी इसमें आवाज आएगी और अगर मैं लाउडली बोलू तो इसमें आवाज आती ही है तो अभी हमारी वीडियो अपग्रेड हो चुकी है यह हमारा नया ट्राइपॉड और साथ में हमारा यह माइक सही है वैल डन चलिए अब दिदम को बुलाते हैं आप दिखाते हैं उसे दिदम और सेमी दोनों को बुलाएंगे नहीं दिदम सेम मैंने दिखानी है यह अपना नया माइक और ट्राइपॉड तो वह आनी वारे होंगे चलिए देखते हैं बाहर कि वह आये हैं या नहीं देखते हैं इक साथी आ रहे हैं घगा दिखेते हैं फन्क वाय देखते है मैं घंड, और समय क्या है कनी क्वाल्य को तंक subscriptions केसे कि अउड… क्तों ईसला है थैफ दोत्हू क। ऐस्बंड, दोत्पृट signaling और you open हमारे पास सब कुछ होने वादा है है तो है लो गाइज यह देखिए हमारा न्यू माइक यह सुन हुजी है तो यह हम ट्राइपोड से पहली वीडियो बना रहे हैं अभी मैं आप्-ना चुका व्लोग हमारा अट्राइपोड से मने वीडियो सटे अचला रहे तो अब जनम हम चलते हैं आप खाते हैं मोमोस खुष हवाएगा आये बोनों के डिख्वाद्यों को खाते हैं ट्राइक लो गाइस कैसे हुएं मेने को बताए हुए मैंने निया माइक लिया है एक है, माइक टेस्टीं हो रही है,अब बें धीक्स योगिल को इतना बोलने लिया था भाई क्योई धीरे धीरे जाएगा भी हमने सुचा कि कल शुबहम जांगे चलके नगोद्द qualche तो उसकी डिसकुछन ओर यह हूं आच्छे देध भी जाएगा उसाथ में सोन भी जाएगा हम सब이 जाएंगे चलके नकोड़र ऑल यहां तो गाइज यहां से नकोड़र अरांड 15 किलो मेटर तो 15 किलो मेटर हम चलके जाएंगे पाता नहीं में दिखाएंगे आपको पूरा दास्ते का चिल मलब सब को च्याक को पता चल जाएगा तो चलिए कीगे का पे हो रही है जागो यो अभी मैं आटको मतलब की एटिंग कर रहा था तो अभी मैंने मुझे याद है कि हाँ अभी एटइंग तो बची है क्योंकि एटिंग के आटमें देखा कि आब ही आटिंग नई कि वीडियो मेंrzy तो अभी मैं एंडिंग करने वाला ही था कि सड़नली मौसम चेंज हो गया और बारिश की मतलग बारिश होने लगी है धेरी चल दिया हावा चल दिया बहुत ठंडड़ी हाँ लास्ट टाइम जब हावा चली थी तो मैंने एक वीडियो बनाई थी सॉंग्स गाते हुए कि भाई बारिश की मौसम में मेरे गाने बेस्ट होते हैं मुझे लगता है तो फुल वीडियो तो नहीं बनी लेकिन हां मैंने बनाई थी वीडियो तो वह भी मैं पोस्ट करूंगा एक दो दिन तक क्योंकि अभी मौका ही नहीं मिल दा यार मुझे पोस्ट करने का वह तो भी वोग पोस्ट करेंगे और आज तो भाई ऐसा कि कल मैंने सुबह पांच बज़िट नहीं पांच बज़िट के फिर अब जैसा मौसम मैं लगता तो नहीं है कोई नहीं जो भी हुआ सुबह देखेंगे तो अगर हम वैसे तो मौसम सही होगा सुबह हम सुबह सुबह निकल जाएंगी यहां से घर से और सुबह पांच बज़िए उठना पड़ेगा मुझे पहले पांच बज़िए उठके फि देखने में तो पूरे रास्ते हम फुल चिल करेंगे और मस्ते करेंगे देखना आप चलिए फिर करते हैं आज का व्लाग अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो मे सब्सक्राइब अच्छे जाएं और हमारे भी अच्छे जाएंगे जैमत आदी तो सब्सक्राइब कुछ वड़िया होगा वेल ड़न ओल्डवेस्ट बबाइब चलिए करते हैं व्लोग एंच्छे में